कभी कभी हमको ड्राई हेयर पर ही शैम्पू करना पड़ता है, लेकिन ड्राई हेयर पे शैम्पू करने की वजह से हमारे हेयर जो भी हम हेयर स्टाइल डालेंगे, हेयर ऐसे ही खुला छोड़ेंगे तो इतना अच्छा नहीं दिखेंगे, है ना। ये प्रॉब्लम भी आपको है तो आज का पैक आपके लिए है। ये वाला पैक इंस्टेंट ही हम बना सकते हैं और रिजल्ट तो ऐसा दिखता है, हेयर तो बहुत ही shiny दिखते हैं, सॉफ्ट दिखते हैं, थोड़ा बरगंडी कलर भी दिख रहा है ना, उसका राज भी मैं बता दूंगी आपको। इस यूज़ करने के, इस पैक यूज़ करने की वजह से आपके हेयर भी ना बहुत ही सॉफ्ट होते हैं, सुंदर होते हैं और भी बहुत सारे फ़ायदे भी मिलते हैं। वो सारे फ़ायदे भी आपको दिखा देती हूँ। आप कभी भी ड्राई हेयर पे शैम्पू मत कीजिए, आपके हेयर हल्के हो जाते हैं, शाम तक ना और भी हल्के हो जाते हैं, दिखने में ना उतना अच्छा नहीं लगते हैं। इसलिए आप ड्राई हेयर पे शैम्पू करने से पहले ये वाला पैक को अप्लाई कर लीजिए, आपको बहुत सारे फ़ायदे भी मिलते हैं और आपके हेयर तो बहुत ही खूबसूरत मिलता है। ऑफ एन आवर में हो जाएगा ये वाला पैक। हाय फ्रेंड्स, आप मेरे चैनल पे नए हो तो हमारे चैनल का नाम है Beauty Secrets, सब्सक्राइब कर लीजिए। ये वाला पैक है ना ड्राई और डैमेज हेयर को भी निकाल देता है, डैंड्रफ को भी हटा देता है और हमारे हेयर को स्ट्रांग बना देता है। रूट्स के साथ बहुत ही स्ट्रांग बनाता है। जो भी केमिकल्स हम यूज़ करते हैं ना हेयर पे, वो सारा केमिकल का भी हटाने का काम करता है, हेयर फॉल को रोक देता है, गंजापन निकालने के लिए भी बहुत ही बढ़िया से काम करता है। इस पैक को आप दो मिनट में बना सकते हो। ये है बीटरूट का जूस। बीटरूट हेयर फॉल रोकने में काम करता है, हेयर को अच्छे से कलर देता है और हेयर को ना बहुत ही shiny भी बना देता है। हम इसमें अब डालेंगे triphala पाउडर। ये कोई भी आयुर्वेदिक शॉप में मिलता है, आपको ऑनलाइन में भी मिलता है, ये तो मैं लोकल में ली थी। triphala पाउडर, हरड़, बहेड़ा, आंवला, तीन चीज़ें होते हैं इसमें। ये वाले हमारे रूट्स को ना, हेयर के रूट्स को स्ट्रॉन्ग बनाते हैं, हेयर फॉल को रोकने में काम करते हैं। और इसमें मैं डाल रही हूँ शिकाकाई का पाउडर। शिकाकाई का पाउडर हमारे हेयर को बहुत ही सॉफ्ट बना देता है, डैंड्रफ को निकाल देता है, हेयर को ना बहुत ही हेल्दी बना देता है। अब इसमें हम डालेंगे नीम के पत्तियों का पाउडर। नीम के पत्तियों का पाउडर हमारे हेयर को स्ट्रांग बनाता ही बनाता है और दुगनी तेज़ी से हेयर बढ़ने के लिए भी हेल्प करता है, डैंड्रफ को भी निकाल देता है। अगर आपका हेयर जल्दी जल्दी बढ़ना चाहते हो तो भी आप नीम की पत्तियों का पाउडर को यूज़ कर सकते हो। इन सारों चीज़ों को डालकर इसे अच्छे से मिक्स कर लेना है। और एक चीज़ डालना है हमको इसमें, वो वाला है कंडीशनर जैसे काम करने वाला, हेयर को हेल्दी बनाने वाला हेन्ना। थोड़ा सा हेन्ना पाउडर भी इसमें डाल दीजिए। सारे डालकर अच्छे से मिक्स कर लीजिए। ये ना थोड़ा हेन्ना का पेस्ट और मेथी का पेस्ट होता है ना, उस तरह से नहीं होता है, थोड़ा वाटर जैसे ही होता है, थोड़ा वाटर जैसे ही लगता है, मतलब पतला पेस्ट बना लेना है आपको। इस पैक को ना पतला ही बनाना है थोड़ा।
इस पैक को पतला बनाकर अप्लाई करने से ना आपको जल्दी से रिजल्ट मिलता है, क्योंकि हमारे हेयर और स्कैल्प है ना पानी को जल्दी से ऑब्जर्व कर लेता है, इसलिए रिजल्ट भी आपको अच्छे से मिलता है। देखिए इसी तरह से ही आपको भी मिलाना है। इस पेस्ट को आपको भिगो कर रखने की ज़रूरत नहीं है, इसे ऐसे मिलाए हैं ऐसे ही लगाना है, तुरंत ही आप इसको आराम से लगा सकते हो। इस ये पैक तो रेडी हो गया है, अब इसको मैं अप्लाई कर लूँगी। और इसे अप्लाई करने के बाद मैक्सिमम आप हाफ एन आवर रख दीजिए। अगर आपके पास और भी टाइम हो तो आप वन आवर भी रख सकते हो। ड्राई हेयर पर इस तरह से ये वाला पैक, इंस्टेंट पैक, कभी-कभी हम हेन्ना प्रिपेयर करके नहीं रखते हैं और मेथी वाला पैक ये सारे प्रिपेयर करना पड़ता है। कभी-कभी हमको पैक अप्लाई करना चाहते हो तो इस तरह से इंस्टेंट से ये सारी चीज़ें डालकर मिक्स कर कर अप्लाई कर लीजिए, बहुत ही बढ़िया होता है। आप एक बार यूज़ कीजिए, आपको पता चलता है। हेयर तो बहुत ही स्ट्रांग होते हैं, हेल्दी से होते हैं, भरे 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 लगते हैं, बाउंसी लुक देता है और आपके हेयर भी ना भारी लगते हैं। आप चोटी डालते हो या हेयर ऐसे ही छोड़ देते हो तो बहुत ही भारी लगते हैं। देखिए इस पेस्ट को मैं पूरे हेयर अच्छे से अप्लाई कर ली थी, इसको ऐसे ही छोड़ दी थी एक हाफ एन आवर तक। बाद में मैं थोड़ा सा शैम्पू लेकर, क्योंकि ड्राई हेयर है हमारे हेयर पर तो ऑयल नहीं है, इसलिए थोड़ा सा शैम्पू पानी में पानी में डालकर ना मैं शैम्पू कर ली थी। इसके वजह से ना हेयर बहुत ही शाइन दिखते हैं, सॉफ्ट लगते हैं, बाउंसी लुक आता है, बहुत ही हैवी लगते हैं। जो भी हेयर स्टाइल डालते हो या ऐसे ही खुला छोड़ते हो तो भी आपके हेयर बहुत ही खूबसूरत लगते हैं। हेयर तो बहुत ही खूबसूरत लगते हैं, साथ में साथ हेयर को भी पोषण भी मिलता है। बहुत ही अच्छी बात है ना। पार्लर्स में का ट्रीटमेंट से ही ज़्यादा फ़ायदा मिलता है, हेयर भी बहुत ही खूबसूरत होते हैं। हम अपने हाथों से बनाए हैं, सारी नेचुरल चीज़ें हैं। आप ज़रूर ट्राई कीजिए। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। नए हो तो इस वीडियो देखने के लिए thank you जी, शुक्रिया।